हिंदूधर्म में पित्र देवता का दूट दालका सही है इनकी संतुष्टी के लिए नेक प्रकार के कर्म किये जाते हैं अभी पित्र पक्ष आरंभ होने वाला है 17 सितंबर से रारंभ होने जा रहा है तो था दो अक्टुमबर तक रहेगा इन पित्र पक्ष में भगवान पित्र देवताओ के लिए हमें कुछ काद्रे करना चाहिए जिससे उनकी पत्रप्ती होए और पित्र क्ष बडा महत्पु का दिन कहा गया कि इसमें जो पित्र देव स्वर्ग में वह तथा जो यमलोक में निवास करते हैं उन्हें भगवान यमराच जी जो धर्म राच जी कहते हैं यमराच जी उन्हें इन पंदरह दिनों के लिए प्रवजं के लिए सद्धा रखते हैं वह का 54 Кर्म पिट्र प्रक्ष में किये जाते हैं तथा इन पित्र पक्ष में इस प्रकारी पित्रों देवताओं को संतुष करने के लिए कर्म किये जाते हैं पर इस पित्र पक्ष में कुछ कारे हैं जो कि नहीं करना चाहिए पित्र पक्ष कहा गया है कि पित्रों के लिए प्रमुखे इन में सिर्फ पित्र कारी करना चाहिए और पित्रों के लिए जो भी कारी करें वो भगवान पित्र देव को समर्पित करकर करना चाहिए यहाँ पर विशेश कर कहा गया है कि पित्र पक्ष में किसी भी सुप कारी को आदि नहीं करना चाहिए कि जैसे के नहे कपड़े लेना वहान खरीदना या ग्रह प्रवेश पेसा नया कार्य नहीं करना चाहिए इन कार्यों को न करे तो पित्रों में शद्धा रख करके पित्र के निमित कार्य करना चाहिए जो इस पित्र पक्ष में भगवान पित्र देवताओं को संतुष्ट करत का है वह घर में धन्य धन्य की आदि की व्रद्धी देते हैं वह सुख सम्मद्धी आदि प्रदान करते हैं